हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे आप सब लोग, कैसी चल रही है आप सबों की तैयारी? हम आशा करते हैं कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और इसके पहले के हम सबों के प्रैक्टिस सेशन वाले वीडियोज़ को ज़रूर से देखते आ रहे होंगे और इससे आप सब लोग काफ़ी बेनिफिटेड भी हो रहे होंगे। तो चलिए आज फिर हम लोग एक नए प्रैक्टिस सेट की ओर चलते हैं और इसमें बहुत सारे नए चीज़ों को हम लोग सीखने का प्रयास करेंगे। आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप सभी बच्चों के लिए जो सीजीएल और सीएचएसएल का एग्ज़ाम देने वाले हैं। ठीक है, चलिए ऐसा क्यों होने वाला है इसकी चर्चा हम लोग करें, क्योंकि आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम लोग ऐसे कई क्वेश्चंस को देखेंगे, उसको डील करेंगे, उसको बनाना सीखेंगे जो कन्फ्यूजन से भरे हुए हैं और इसमें मैक्सिमम स्टूडेंट गलती करते ही करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो इसलिए आज के इस वीडियो को लास्ट तक देखना बिल्कुल भी न भूलें, बीच में कहीं भी स्किप न करें। ठीक है, क्योंकि कहीं भी ऐसा इम्पोर्टेंट सेक्शन आ सकता है। तो चलिए अब बिना किसी विलंब के हम लोग अपने इस प्रैक्टिस सेट को शुरू करते हैं। चलते हैं हम लोग आज के अपने इस प्रैक्टिस सेट की तरफ। आज हमारा ये पांचवा प्रैक्टिस सेट है। इस प्रैक्टिस सेट में हम लोग क्या कुछ सीखने वाले हैं इसको हम लोग यहाँ से देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। देखिए ये जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या है हमारा? तो पहला क्वेश्चन हमारा जो है ये है करेक्टली स्पेल्ड का मतलब इस क्वेश्चन में हमें उस वर्ड को सेलेक्ट करना है जिसका स्पेलिंग करेक्ट हो, जिसका स्पेलिंग कैसा हो, बिल्कुल करेक्ट हो। ठीक है, अब देखिए एसेंट्रिक, यहाँ पे चारों वर्ड आपको एसेंट्रिक दिखाई दे रहा है। एसेंट्रिक का स्पेलिंग क्या होता है? E double C E N T R I C. देखिए ई डबल सी है क्या इसमें? नहीं है। ई डबल सी है क्या इसमें? नहीं है। नहीं है तो ये क्या हो गया? ये रॉन्ग हो गया। ई डबल सी इसमें नहीं है तो ये कैसा हो गया? ये रॉन्ग हो गया। इसमें देखिए ई डबल सी है क्या? नहीं है। नहीं है तो ये भी रॉन्ग हो गया। इसमें देखिए हम लोग इसमें ई डबल सी है क्या? ये है, तो मे भी ये हो सकता है। इसमें देखिए ई डबल सी है क्या? नहीं है। नहीं है तो ये भी रॉन्ग, ये भी रॉन्ग, ये भी रॉन्ग। ए रॉन्ग हो गया, बी रॉन्ग हो गया, डी रॉन्ग हो गया, बचा क्या? ऑप्शन नंबर सी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारा सेंटेंस इंप्रूवमेंट का। ठीक है, अब यहाँ पे आप अलर्ट हो जाइए क्योंकि यहाँ से आपका कंफ्यूजन से भरा हुआ सेक्शन शुरू होता है। ठीक है, अब देखिए इसमें हम आपको सबसे पहले आगाह करते चलें, अवेयर करते चलें, हम आपको अलर्ट करते चलें इसमें गलती कैसे होती है। देखिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट में हम लोगों को वर्क कहाँ करना होता है, तो हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ उस जगह पे वर्कआउट करना होता है जहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ पार्ट गिवन होता है, जिसको अंडरलाइन किया गया होता है या बोल्ड लेटर में लिखा गया होता है। हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फोकस करने की ज़रूरत होती है।
अब इसमें कंफ्यूजन से भरा हुआ ये सेक्शन क्यों है, इसको क्यों सीखना है, इसको आप ठीक से समझिए। कई बार आप देखेंगे कि टाइम टू टाइम आपके एसएससी में ऐसे क्वेश्चन जानबूझकर इंटेंशनली दिए जाते हैं। इसमें रहस्य क्या है भाई, क्यों इसमें हम लोग गलती करते हैं? तो इसमें गलती करने का रीज़न ये होता है कि जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट होता है या बोल्ड लेटर में लिखा हुआ जो सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट होता है, ये ऑलरेडी करेक्ट होता है। ठीक है, ऑलरेडी ये करेक्ट होता है। ऑप्शन में ये नो इम्प्रूवमेंट आपको दिखाई पड़ता है या नो सब्स्टिट्यूशन या नो करेक्शन रिक्वायर्ड, इन तीनों में से कोई भी आपको दिखाई पड़ सकता है। ठीक है, और साथ ही साथ जो रिमेनिंग तीन ऑप्शन बचते हैं उसमें से कोई एक ऑप्शन ऐसा होता है जो ऑलरेडी करेक्ट होता है। मतलब समझिए, फिर से हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, इस बात को पूरे कंसंट्रेट होकर सीखने समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जब भी कभी पूछे जाते हैं तो लगभग 90% बच्चे हर बार इस तरीके के क्वेश्चन में गलती करते ही हैं। ठीक है, तो ऐसे आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग ऐसे कई क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसीलिए हमने कहा कि आज का जो वीडियो है इसको लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। ठीक है, अब देखिए इसमें अच्छी बात क्या है, फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, जो इम्प्रूवमेंट का पार्ट होता है वो ऑलरेडी करेक्ट होता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको जो चार ऑप्शन गिवन होते हैं, इस चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन भी करेक्ट गिवन होता है। ठीक है, और एक नो इम्प्रूवमेंट वाला ऑप्शन भी आपको गिवन होता है। तो ऐसे सिचुएशन में जब ये इम्प्रूवमेंट का पार्ट ऑलरेडी करेक्ट होता है तो इसका आंसर बनना चाहिए था नो इम्प्रूवमेंट, जैसा कि हम में से मैक्सिमम बच्चे करते हैं। ठीक है, तो इसका बनना चाहिए नो इम्प्रूवमेंट, बट ऐसा नहीं करते। इस बात को आप फिर से समझिए, यदि ऐसा कहीं भी कोई भी क्वेश्चन आपको कभी भी एसएससी के किसी भी एग्जाम में दिखाई पड़े, चाहे वो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, उसका टीयर वन हो, टीयर टू हो, एमटीएस हो, स्टेनोग्राफर हो, सीपीओ हो, और भी कोई एग्जाम हो, ठीक है, जिसमें इंग्लिश पूछा जाता है, ऐसे किसी भी एसएससी बोर्ड के द्वारा पूछे जाने वाले एग्ज़ाम की बात हम करें तो सभी एग्ज़ाम्स में ऐसे क्वेश्चन इंटेंशनली दिए जाते हैं, जानबूझकर आपको दिए जाते हैं ताकि आपको रिजेक्ट करवाया जा सके, ताकि आप में से मैक्सिमम बच्चे गलती करें, एग्जाम से बाहर हो जाएं। ठीक है, फिर से समझिए, तो इम्प्रूवमेंट वाला पार्ट ऑलरेडी करेक्ट होता है। यहाँ जो चार ऑप्शन होते हैं इसमें से एक ऑप्शन होता है नो इम्प्रूवमेंट और एक और कोई ऑप्शन ऑलरेडी करेक्ट होगा। जरा ध्यान दीजिए, तो ऐसे सिचुएशन में मैक्सिमम बच्चे आंसर किसको करेंगे, नो इम्प्रूवमेंट को करेंगे, जबकि आपको ऐसा नहीं करना है। एसएससी का ट्रेंड क्या है भाई, ये सीखिए। एसएससी का ट्रेंड है कि यदि ये बोल्ड लेटर में लिखा गया वर्ड या इम्प्रूवमेंट वाला जो पार्ट है ये ऑलरेडी करेक्ट हो और नीचे दूसरा कोई और एक ऑप्शन भी करेक्ट हो, तो दोनों को हम लोग एक दूसरे से रिप्लेस करते हैं। क्या करते हैं? दोनों को एक दूसरे से रिप्लेस करते हैं, न कि हम अपना आंसर नो इम्प्रूवमेंट वाला करते हैं। बात समझ में आ रही है? ये एसएससी बोर्ड का अपना पैटर्न है, ठीक है। यही क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन यदि किसी दूसरे एग्जाम में दे दिया जाए, लाइक जैसे बैंक में दे दिया जाए, ठीक है, एनडीए में दे दिया जाए, सीडीएस में दे दिया जाए, तो वहाँ पे आप जाएंगे, वहाँ पे देखेंगे कि इसी क्वेश्चन का आंसर होगा नो इम्प्रूवमेंट। क्या होगा? नो इम्प्रूवमेंट होगा। बट एसएससी का अपना पैटर्न है, वो नो इम्प्रूवमेंट को ऐसे क्वेश्चन में एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि जो दूसरा इनमें से जो रिमेनिंग ऑप्शन गिवन होता है उसमें से जो दूसरा ऑप्शन करेक्ट होता है हम लोग उसको आंसर करते हैं, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए अब इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं। The Louvre, a museum known to everyone in the world, मतलब ये एक ऐसा म्यूजियम है, ये म्यूजियम का नाम दिया गया है, ये कहाँ पे है भाई? पेरिस में। और ये कैसा है? Known to everyone in the world, मतलब ये दुनिया में सब लोग इसको जानते हैं, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये एक ऐसा म्यूजियम है जिसको दुनिया में सब लोग जानते हैं, तो ये वाला पार्ट ऑलरेडी हमारा करेक्ट है। अब जरा ऑप्शन में आ जाइए, नो इम्प्रूवमेंट हम इसका आंसर नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे जरा देखें, अ वर्ल्ड फेमस म्यूजियम ये हो सकता है, अ वर्ल्ड रिनोन्ड म्यूजियम ये आंसर नहीं होगा, ऐसा हम लोग यूज़ नहीं करते, वर्ल्ड रिनोन्ड हम लोग यूज़ नहीं करते। ग्लोबली नोन ये भी हम लोग यूज़ नहीं करते, तो ये दोनों ऑप्शन बाहर चले गए, ये भी बाहर चला गया, ये ऑप्शन ऑलरेडी करेक्ट है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये इम्प्रूवमेंट का जो पार्ट था ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है, ठीक है, और यहाँ पे नो इम्प्रूवमेंट भी दिया हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर हम लोग क्या करते हैं, ऐसे सिचुएशन में हम अपने एसएससी बोर्ड के अकॉर्डिंग आंसर करते हैं ऑप्शन नंबर बी को। किसको? ऑप्शन नंबर बी को हम आंसर करते हैं, ठीक है। बात समझ में आई? इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट करते चलिए। यहाँ पे चले हम अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? तो अगला क्वेश्चन है ईडियम्स का। किसका है ये? ईडियम्स का है। इस क्वेश्चन में क्या करना है जरा ध्यान दीजिए। He is playing ducks and drakes. Duck क्या होता है भाई? मेल होता है। डक जो बत्तख एक चिड़िया होती है, ठीक है, उसका मेल पार्ट ये होता है, फीमेल पार्ट ये होती है, ठीक है, जो आप जेंडर में पढ़ते हैं मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, ठीक है। तो ये मेल पार्ट है, ये फीमेल है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, with the wealth of his father, wealth का मतलब धन, मतलब पिताजी का जो भी संपत्ति था, पापा का जो भी संपत्ति था, उसे वो क्या कर रहा था, डक और ड्रेक्स की तरह, जैसे डक और ड्रेक्स को एक मेल और एक फीमेल मान लें, ठीक है। तो दोनों में यदि प्यार मोहब्बत वाली बातें कभी होती है, ठीक है, तो इश्क पे बेपनाह लड़के हो या लड़की हो, दोनों में से कोई एक पार्टनर, ठीक है, बेपनाह खर्च करता है, ठीक है। इस तरीके से खर्च करने से उसको कुछ मिलने वाला तो है नहीं, ठीक है। आमिर खान के एक मूवी में उसका लाइन था, आप जानते होंगे, love is waste of time, ठीक है। तो ये वेस्ट ऑफ टाइम ही नहीं है, ये वेस्ट ऑफ टाइम तो है ही, साथ ही साथ ये वेस्ट ऑफ मनी भी है, ठीक है।
तो ऐसे सिचुएशन में यदि कोई भी लड़का हो, वो यदि अपने पापा के संपत्ति का प्यार मोहब्बत में खर्च करेगा तो इस तरीके से उसका जो खर्चा है वो कैसा होगा, सब फालतू होगा, ठीक है, उसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। इस तरीके के लड़कों को या लड़की जो भी हो दोनों में से, उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो उसको बाद में वो खुद भी महसूस करता है और बाकी सोसाइटी के लोग भी उसको क्या कहते हैं, बेवकूफ़, फुलिश, मूर्ख, पागल, ठीक है, इस तरीके से। तो पागल इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि वो मेंटली मैड नहीं है, ठीक है, मेंटली अनफिट नहीं है। चलिए रिलेटेड ऑप्शन को हम लोग ढूंढना शुरू करें। स्पेंडिंग, स्पेंड का मतलब क्या होता है, खर्च करना, चारों में क्या है, खर्च करना, ठीक है। डिलीजेंटली, डिलीजेंट क्या होता है भाई, बहुत मेहनत करने वाला, मत-, मतलब बहुत मेहनत से पैसे खर्च करना, मतलब खर्च करने में एकदम कंजूस आदमी हो, एकदम जब तक बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं आ पड़ती हो तब तक पैसे का खर्च नहीं करता हो, ठीक है। तो ये सिचुएशन इससे रिलेट नहीं करता है। लेविसली, लेविस क्या होता है भाई, मतलब भोग विलासिता की चीज़ों पे खर्च करना। जैसे मान लीजिए आप घड़ी पहनते हैं तो आठ दस हज़ार के घड़ी से आपका काम चल जाता है, लेकिन नहीं, हम ये नहीं पहनेंगे, अब हमें महंगी घड़ी चाहिए, उससे भी ज़्यादा महंगी। जैसे पेन हम लोग यूज़ करते हैं तो दस बीस पचास सौ रुपये दो सौ रुपये के पेन से काम चल जाता है, ठीक है। लेकिन नहीं, आप डेढ़ लाख का पेन यूज़ करेंगे इधर, ठीक है, फ़ॉरेन की पेन आती है, कई कंपनियां हैं इनकी जिनकी शुरुआत ही होती है डेढ़ लाख से, तो डेढ़ लाख का पेन आप यूज़ कीजिएगा, काम तो वही है, बात समझ में आ रही है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं स्पेंडिंग लेविसली, तो ये भी नहीं होगा। अब ये देखिए स्पेंडिंग फुलिशली, हाँ मूर्खतापूर्ण तरीके से, बेवकूफ़ तरीके से खर्च करना। स्पेंडिंग केयरफुली मतलब बहुत सोच समझ के पैसे खर्च करना, कहीं भी नाजायज़ खर्च नहीं करना, जहाँ अप्रोप्रिएट हो, उचित हो, वहीं खर्च करना। तो ये भी इससे रिलेट नहीं करता है। तो चार में से तीन ऑप्शन बाहर चले गए, एक ही ऑप्शन बचता है जो गिवन क्वेश्चन से रिलेट करता है, डक्स एंड ड्रेक्स से रिलेट करता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, जरा ध्यान से देखें। अगला क्वेश्चन ऑप्शन देख के ही हम लोग कह सकते हैं कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट का है। अब जरा देखिए, सबसे पहले इसके ऑप्शन को हम लोग देखें तो दो ऑप्शन शुरू हो रहे हैं आर से, दो शुरू हो रहे हैं क्यू से। मतलब जाहिर सी बात है कि आर या क्यू इन्हीं दोनों में से कोई एक हमारा फर्स्ट सेंटेंस होगा। मतलब एस हमारा पहला नहीं होना है, पी हमारा पहला नहीं होना है। अब जरा आप इनको पढ़ के देखिए, जाहिर सी बात है कि यहाँ पे आपको ये प्रॉपर नाउन दिखाई दे रहा है। जैसे ही ये चिपको मोमेंट दिखाई दिया, प्रॉपर नाउन दिखाई दिया, कंफर्म हो गया कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस इसी से शुरू होगा। मतलब क्यू वाला ऑप्शन हमारा कैंसिल हो गया, क्यू वाला ऑप्शन कैंसिल। अब देखिए आर पी आर पी दोनों में कॉमन है। अब हम लोगों को ये तय करना होगा कि पी के बाद क्यू को रखें या पी के बाद एस को रखें, ठीक है। तो एस क्यू होगा या क्यू एस होगा, ये हम लोगों को चेक करना होगा। आइए हम लोग क्यू और एस को ज़रा पढ़ते हैं। सबसे पहले क्यू को पढ़ते हैं, ऑफ नेचर, और आप इसको नहीं भी पढ़िएगा तो देखिए रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल के साथ क्या आता है? ऑफ। क्या आता है? रिस्पॉन्सिबल ऑफ। यहाँ देखिए रिस्पॉन्सिबल मैनेजमेंट और इससे रिलेट कर जाएगा ये, ठीक है। तो यदि आप प्रेपोजिशन को, फिक्स प्रेपोजिशन के सेक्शन को पढ़ते हैं, याद करते हैं, ठीक है, तो उसके आधार पे आप बिना सेंटेंस को पढ़े हुए भी आंसर कर सकते हैं कि पहले एस आएगा और उसके बाद क्या आएगा, तो उसके बाद आएगा क्यू। तो एस क्यू वाला ऑप्शन देख लीजिए, एस क्यू वाला ऑप्शन कौन सा है, ये है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ से चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, तो ये है एंटोनिम का क्वेश्चन। यहाँ पे हम लोगों को अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड बताना है। सबसे पहले ये सीरीन, सीरीन का मीनिंग क्या होता है भाई, शांत एवं आकर्षक, शांत एवं आकर्षक, ठीक है, जो सुंदरता से, ब्यूटी से भरपूर हो, नेचुरल ब्यूटी से भरपूर हो, ठीक है। तो सीरीन का ये मीनिंग होता है। अब काम, काम का मीनिंग क्या होता है, शांत। एंग्री मतलब गुस्सा। रफल्ड क्या होता है भाई, <clears throat> रफल्ड होता है अस्त व्यस्त, बिखरा हुआ, जो दिखने में अच्छा नहीं लगता हो, दिखने में घटिया हो, ठीक है। बीटर क्या होता है, कड़वा। अब यहाँ पे क्या करना था, तो सीरीन का देखिए ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका सिनोनिम्स। एंग्री इससे रिलेट नहीं करता क्योंकि शांत एवं आकर्षक है, तो आकर्षक का उल्टा क्या होगा, अस्त व्यस्त, बिखरा हुआ, जो दिखने में अच्छा नहीं लगता हो। तो एंटोनिम्स के रूप में हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, यहाँ पे बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इंडियन डिफेंस फोर्सेस। तो इंडियन डिफेंस फोर्सेस नहीं होता भाई, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस होता है। तो इस डिफेंस की जगह हम लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पे हम लोगों को लिखना होगा आर्म्ड। क्या लिखना होगा, आर्म्ड। अब इसमें देखिए हम लोगों को करना क्या था, वो सेक्शन हम लोगों को आपने आंसर के रूप में सेलेक्ट करना था जिसमें ग्रामेटिकल एरर था। तो ग्रामेटिकल एरर वाला सेक्शन कौन सा है, ए। तो आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, the project to clean the river Ganga ended in smoke. अब जरा देखिए ये एक ईडियम है, एंड इन स्मोक। जैसे आपने कभी गाना सुना होगा सिगरेट के धुएं का छल्ला बना के, ठीक है। अब मान लीजिए एक सिगरेट का एग्जाम्पल हम लेते हैं। सिगरेट पीने के पहले, ठीक है, सिगरेट कोई भी खरीदता है, बेचता है, तो सिगरेट की कीमत चाहे जितनी भी महंगी हो, उस प्राइस के सेंस में वो चाहे जितना भी कीमती सिगरेट हो, जितना भी महंगा हो, ठीक है, लेकिन जब हम लोग सिगरेट को जलाते हैं, जलाते हैं तो क्या होता है, धुआं निकलता है, ठीक है, सिगरेट जलेगा, धुआं निकलेगा और लास्ट में क्या बचता है, ऐस, भस्म, राख, ठीक है। तो सिगरेट का जो राख बचता है वो जो ऐस वाला पार्ट होता है, अब वो किसी काम का है क्या, नहीं है। सिगरेट का जो धुआं निकलता है वो धुआं भी किसी काम का है क्या, नहीं है। तो किसी भी चीज़ को धुएं में उड़ा देना, मतलब कि आप उसको यूजलेस बना दिए, अब वो किसी काम का नहीं बचा। ठीक है, बात समझ में आई, आपने उसको क्या कर दिया, बर्बाद कर दिया, ख़त्म कर दिया। क्लियर। चलिए आइए रिलेटेड ऑप्शन को हम लोग ढूंढना शुरू करें। यील्ड का मतलब क्या होता है? समर्पण कर देना, आत्मसमर्पण कर देना, हार मान लेना, किसी चीज़ में घटित हो जाना, परिवर्तित हो जाना। यील्डेड नो प्रैक्टिकल रिजल्ट मतलब इसका कोई व्यवहारिक परिणाम सामने नहीं आया। <coughs> ठीक है, यहाँ देखिए यील्डेड ओनली कंफ्यूजन, केवल कंफ्यूजन से भरा हुआ बच गया। अब जरा ध्यान दीजिए, ये जो एंड इन स्मोक है इसका कंफ्यूजन से कोई रिलेशन था क्या? नहीं था। सिगरेट जला कंफ्यूजन हुआ, धुआं निकला कंफ्यूजन हुआ, ऐस बचा कंफ्यूजन हुआ, नहीं हुआ। तो इसका कंफ्यूजन से कहीं कोई वास्ता नहीं। यील्डेड नो प्रॉफिट, कोई लाभ नहीं हुआ। भाई जो सिगरेट पीता है, सिगरेट पीने से कोई लाभ है क्या? कोई लाभ नहीं है, नुकसान छोड़ के। ठीक है, तो इसका प्रॉफिट से भी यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। यील्डेड नो प्लान, कोई योजना नहीं बना। तो इसका प्लान से भी सिगरेट के जलने, धुआं निकलने, ठीक है, इससे किसी प्लानिंग का कोई वास्ता नहीं है। तो यूजलेस टाइप का कोई ऑप्शन होता, उससे मिलता जुलता एक ही ऑप्शन है, प्रैक्टिकल रिजल्ट, कोई उसका व्यवहारिक परिणाम सामने नहीं आया। ठीक है, तो ये रहा मेरा आंसर, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखें हमारा क्या है। अगला है पॉम्पस। अब पॉम्पस का क्या करना है, तो ये एंटोनिम्स है, इसका अपोजिट मीनिंग बताना है। पॉम्पस क्या होता है भाई? गॉडी, भड़कीला, दिखावटी, ठीक है, ऑस्टेंटेशस, दिखावटी, बनावटी, ठीक है, ढोंग करने वाला, हाइपोक्राइट भी इसको कह सकते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये ऐसा होता है जो दिखने में भड़कीला होता है। जैसे कभी-कभी आप देखिएगा, आप किसी पार्टी में जाते हैं, जैसे मान लीजिए किसी शादी में, रिसेप्शन में जाते हैं आप, ठीक है, तो वहाँ पे देखिएगा कुछ लोग ऐसे होते हैं, जनरली सब लोग बन-ठन के जाते हैं, अच्छा-अच्छा कपड़ा पहन के जाते ही हैं, सबका लुक बेहतर दिखना चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतना अच्छे तरीके से अपने आप को सजा के अडोर करके जाते हैं कि उस शादी में या उस पार्टी में जो दूल्हा दुल्हन होता है, ठीक है, उससे भी ज़्यादा खूबसूरत वही लगते हैं। तो पूरे पब्लिक की जो निगाहें हैं उन्हीं की तरफ टिकी रहती है। ठीक है, लेकिन उनको पता नहीं है कि चाहे वो अपने आप को जितना भी अडोर कर लें, चाहे जैसा भी गेटअप वो यूज़ कर लें, जैसा भी कपड़ा पहन लें, भाई शादी के दिन का हीरो और हीरोइन तो वही है, दूल्हा और दुल्हन। क्लियर बात समझ में आ रही है? चाहे वो जैसा दिखे, चाहे वो जैसा हो, चाहे वो जैसा कपड़ा पहन ले, लेकिन उस दिन का हीरो और हीरोइन तो वही है। ठीक है, चलिए, तो ऐसे लोगों को क्या कहते हैं? पॉम्पस। ठीक है, अब देखिए ये अपिस, अपिस क्या होता है भाई? अपिस भी होता है पॉम्पस, ऑस्टेंटेशस, दिखावा करने वाला।
आगे बढ़ते हैं, हम्बल। हम्बल क्या होता है? पोलाइट, विनम्र, ऑनेस्ट, ओरिजिनल, ठीक है। ये लोग ज़्यादा दिखावा नहीं करते, ठीक है भाई पार्टी है तो हम थोड़ा बहुत ढंग का कपड़ा पहन लेंगे, ब्लेज़र वगैरह ले लेंगे, मेल है तो, लेकिन एकदम अब वैसा कपड़ा हम नहीं पहनेंगे कि दूल्हे के चाचा लगने लगे, ठीक है, बात समझ में आ रही है। मीक क्या होता है? शांत, विनम्र, कम बोलने वाला, चुप रहने वाला। ग्रैंडियोज क्या होता है? ग्रैंडियोज भव्यता, आलीशानता, महानता का प्रदर्शन करने वाला। मतलब जैसे आप कहीं गए, महंगे कार में गए, महंगा महंगा आपके पास ड्रेस हो, सारी महंगी महंगी चीज़ें हों, लगे हाँ भाई किसी राजा महाराजा के घराने से ये बिलोंग करता है, ठीक है, ऐसा दिखावा करने वाला उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं ग्रैंडियोज। अब पॉम्पस का ये हो गया सिनोनिम्स, ये हो गया सिनोनिम्स, तो ये और ये हो गए सिनोनिम्स, ठीक है। अब पॉम्पस का मीक से कोई मीनिंग नहीं निकलता। अब इसका एंटोनिम के रूप में एक ही वर्ड बचता है हम लोगों का, हम्बल, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बना हम्बल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, a method of boiling briefly to cook food slightly. मतलब एक ऐसा प्रोसेस, एक ऐसा तरीका जिसमें हम लोग भोजन को थोड़ा बहुत ब्रीफ में बॉयल करते हैं, ठीक है। तो हमारे आपके घर में जो मम्मी होती हैं, दीदी होते हैं, या जो भी, अ, मेंबर होते हैं कुकिंग वाले, उनको आप देखिएगा कि वो लोग ऐसे कई ऐसे, अ, अ, डिशेस को बनाते हैं जिसको थोड़ा बहुत बॉयल कर दिया जाता है पहले और बाद में उसको फ्राई किया जाता है या और कुछ करके उसको कुक किया जाता है, रेडी किया जाता है, ठीक है। अब इसको हम लोग कैसे आंसर करेंगे, ये ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन है, O W S one word substitution का। चलिए इसको डिस्कस करते हैं हम लोग। स्टीम, स्टीम क्या होता है भाई? भाप, वाष्प। बेक क्या होता है? ये ब्रेड वगैरह के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, बेकरी के सेंस में यूज़ करते हैं। ये सौते क्या होता है भाई? सौते होता है जो नॉन वेज वाली चीज़ें होती है, विशेष रूप से जैसे मीट वगैरह की हम बात करें तो कम तेल में बहुत कम ऑयल का यूज़ करके उसको पकाना, उसको कहते हैं सौते, फ्राई करना, ठीक है। ये पार क्या होता है भाई? पार का मतलब होता है एक स्टैंडर्ड, और बॉयल का मतलब क्या होता है? बॉयल वही है, बॉयल उबालना, मतलब up to a certain level, मतलब थोड़ा बहुत उसको बॉयल करना, ठीक है। बात समझ में आई? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ये, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ये भी है ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को ध्यान से सीखिए, समझिएगा, इसमें गलती होगी ही होगी। कैसे गलती होती है देखिए, जैसे ही हम लोग ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन पढ़ते हैं, अ क्लस्टर ऑफ फ्लावर। अच्छा, अ क्लस्टर ऑफ फ्लावर मतलब सीधा आंसर करते हैं बुके। क्या करते हैं? बुके। अब ध्यान दीजिए, इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे ऑन अ ब्रांच, मतलब जो पौधा है उसके ब्रांच में फूल को लगा होना चाहिए। मतलब कोई भी आप फ्लावर का प्लांट हो, ठीक है, उसके ब्रांचेज में देखिएगा ढेर सारे फूल लगे होते हैं, उनका अपना जो अरेंजमेंट होता है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ये पूछा जा रहा है यहाँ पे। बुके जो होता है वो पेड़ से काट के अलग कर लिया जाता है, ब्रांच से अलग हो जाता है, ठीक है, वो पौधे में प्लांट में लगा हुआ नहीं होता, फूल ब्रांच में लगा हुआ नहीं होता, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा कैंसिल हो गया।
अब ये देखिए, ये इनफ्लोरेसेंस क्या होता है? इनफ्लोरेसेंस होता है फूलों का ऐसा अरेंजमेंट या ऐसे फूलों का अरेंजमेंट, ठीक है, जो प्लांट में लगे होते हैं, जो प्लांट में लगे हुए होते हैं। प्लांट में लगा होगा तो कहाँ होगा फ्लावर, सारे फ्लावर्स कहाँ होंगे? अपने अपने ब्रांच में होंगे, ठीक है। चलिए ये होता है। रीद का मीनिंग क्या होता है? रीद का मतलब होता है माला। विशेष रूप से मोती वगैरह का जो आर्टिफिशियल, अ, मोती वगैरह आते हैं, बर्ड्स आते हैं, उनकी जो माला बनती है उसको हम लोग कहते हैं रीद, ठीक है। अब ये देखिए, ये बच्चा आपके पास इनकैंडेसेंस, इनकैंडेसेंस कहिए या इनकैंडेसेंट कहिए, ये होते हैं full of energy, full of passion, एकदम कामुक, पूरे उत्तेजना में जोशो खरोश के साथ हम तो ऐसा करके ही छोड़ेंगे। बात समझ में आई? ऐसे लोगों को कहते हैं इनकैंडेसेंट, ठीक है, या इनकैंडेसेंस, दोनों एक ही चीज़ है। अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? ये भी है हमारा सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन। तो सबसे पहले इसके ऑप्शन को देखिए हम लोग। इसमें देखिए पी कहीं दिखाई नहीं दे रहा, पी हमारा पहला सेंटेंस नहीं होना है, कैंसिल हो गया। अब ये तीन ऑप्शन हमारे पास बचे हैं, क्यू, आर और एस। तो क्यू पहला होगा या आर पहला होगा या एस पहला होगा। अब सबसे पहले यहाँ जरा देखिए ध्यान से, ये दे, अब दे का यूज़ किसके लिए करते हैं? एक से ज़्यादा व्यक्ति के लिए, ठीक है। तो दे यहाँ लिखा हुआ है या ये सेंटेंस दे से शुरू हो रहा है, इसका मतलब है कि इसके पहले एक से ज़्यादा नाउन या व्यक्तियों की चर्चा हो चुकी है, ठीक है। तो ये हमारा पहला नहीं होगा, ये भी कैंसिल हो गया। अब या तो आर हमारा पहला होगा या तो एस हमारा पहला होगा। इन दोनों में देखिए कहीं कोई प्रॉपर नाउन दिखाई नहीं दे रहा है, जिसके बेसिस पे हम लोग देखते के साथ बिना पढ़े इसका आंसर कर लें कि ये हमारा पहला होगा, ये हमारा दूसरा होगा। इसको हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो कभी-कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जिसको आपको पढ़ के समझने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो देखिए क्यू वाला ऑप्शन हमारा क्या हुआ, क्यू वाला ऑप्शन हमारा कैंसिल हो गया, तो ए कैंसिल हो गया और डी कैंसिल हो गया। अब हमारे पास आर और एस वाले दो ऑप्शन बचे हैं। आर या एस दोनों में से जो पहला होगा सिंपली उसको हम लोग क्लिक करके आंसर के रूप में आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। चलिए आर से पढ़ना शुरू करते हैं। The farmer and his son put the ends of the pole on their shoulders. मतलब एक खंबा है कोई, ठीक है, एक पोल है, खंबा है, ठीक है, उसका जो दोनों छोर है उसको फार्मर और उसके जो बेटे थे ये दोनों अपने अपने कंधे पे रखे हुए थे। मतलब एक कंधे पे फादर रख लिए, एक कंधे पे उनके सन, ठीक है, बाप बेटा दोनों रख लिए, ठीक है। आगे बढ़े, the farmer wanted to please the man, मतलब जो फार्मर था, जो किसान था, वो लोगों को खुश करना चाहता था। He and his son got off the donkey, ठीक है, और इसलिए उन लोगों ने क्या किया, डोंकी को उतारा। देखिए इसकी एक स्टोरी ऐसी थी, तो पंचतंत्र वगैरह आप यदि पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको कुछ ऐसी स्टोरीज मिलेगी कि किसान था और उसका बेटा था और वो दोनों पहले डोंकी लेकर जा रहे थे, ठीक है। तो पहले डोंकी लेकर जा रहे थे तो लोगों ने कहा कि देखो कैसे बेवकूफ़ लोग हैं कि डोंकी को भी पैदल चला रहे हैं, खुद भी पैदल चल रहे हैं, ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं कि वो दोनों उस पर बैठ जा रहे हैं। तो पहले दोनों उस पर बैठ जाते हैं, फिर लोग कहते हैं कि देखो दोनों बैठ गए हैं, कैसे बेवकूफ़ लोग हैं, दोनों में से किसी एक को बैठना चाहिए था, डोंकी का जान लेंगे क्या, तो एक लोग उतर जाते हैं। फिर कोई कहता है कि बाप बैठा है, बेटा पैदल चल रहा है, बेटा को बैठाना चाहिए था, बाप को पैदल चलना चाहिए था। इस तरीके से, तो इस तरीके से बारी बारी से सिचुएशन चेंज करता जाता है। फिर एक सिचुएशन ऐसा आता है जब लोग क्रिटिसाइज़ करना शुरू करते हैं कि ये कैसे लोग हैं भाई, डोंकी को इतने दूर से पैदल चला के ले जा रहे हैं, इनको तो डोंकी को कंधे पे बिठाना चाहिए था, तो कंधे बिठा लेते हैं। फिर कोई और क्रिटिसाइज़ करते हैं, कंधे पे कैसे ढो के ले जा रहे हैं भाई, इसको तो खंभे में लटका के ले जाना चाहिए था। तो फिर लोगों की बात को ध्यान में रखते हुए ये लोग क्या करते हैं कि एक पोल लेते हैं, खंभा लेते हैं, उसमें क्या करते हैं, डोंकी को बांध के उल्टा लटका लेते हैं और वैसे उसको कैरी करना शुरू करते हैं। बात समझ में आई? तो इस तरीके के बेवकूफ़ लोगों की ये स्टोरी थी, वहीं से लिया गया ये लाइन है, ठीक है। बट ये चूँकि आपके एसएससी 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, सीजीएल का ये क्वेश्चन है, इसलिए हम लोग इसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो ये सारा काम, ये पोल में लटकाने का काम, ये जो पोल है इसमें लटकाने का, बांधने का काम क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है भाई? इसलिए हो रहा है क्योंकि वो, वो लोगों को खुश करना चाहता था। कौन? फार्मर, ठीक है। तो कहानी इससे शुरू होगी, इससे शुरू होगी। अब इस वाला हमारे पास एक ही ऑप्शन है, इसलिए सीधा हम इसको ऐसे क्लिक करेंगे और यहाँ से आगे बढ़ते रहेंगे। बात समझ में आ रही है? अब आप में से कुछ बच्चों के मन में यहाँ पे कन्फ्यूजन आ सकता है, सर गॉट ऑफ का मीनिंग क्या होता है? भाई गॉट किसका पास्ट है? गेट का। गेट ऑफ का मीनिंग क्या होता है कि जो मुश्किल की घड़ी है उसमें से, मतलब परेशानी का एक सिलसिला चल रहा हो, उसमें से जो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन हो उससे बच निकलना। नहीं, जैसे हम लोग कहते हैं कि मुश्किल में तो हम चल रहे थे, मुसीबत में तो फंसे हुए थे, लेकिन इस मुसीबत से टल गए तो समझ लो कि सौ साल जिएंगे, ठीक है। इस तरीके की बात है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए क्या करना है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड आपको ढूंढना है। यहाँ पे देखिए आपको जितने वर्ड दिए गए हैं ये सब के सब किसको एक्सप्रेस कर रहे हैं, न्यूमोनिया। क्या? न्यूमोनिया। न्यूमोनिया में पी साइलेंट होता है, तो इसमें देखिए पी पहले तो है नहीं, तो ये पहले ही कैंसिल हो गया। अब इन तीनों में देखिए पी लिखा हुआ है और तीनों में पी कैसा रहता है, साइलेंट रहता है। कैसा रहता है, साइलेंट रहता है। अब न्यूमोनिया का स्पेलिंग क्या होता है, पी एन ई यू। अब देखिए रिलेटेड ऑप्शन देखिए पी एन ई यू, मोनिया तो वैसे ही रहेगा सब में, देखिए मोनिया सेम है, मोनिया सब में सेम है। पी एन ई यू ये वाला एन ई यू न्यूमोनिया, ठीक है, बात समझ में आई। तो आंसर क्या बना, करेक्ट आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर ए। अब न्यूमोनिया क्या है भाई, तो एक डिजीज़ है जो जनरली बच्चों में अपने भारत में ज़्यादातर पाया जाता है, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या करना है हम लोगों को, तो करेक्ट एक्टिव हम लोगों को सेलेक्ट करना है। चलिए इस क्वेश्चन में भी देखिएगा, ये क्वेश्चन भी आपको पूरे कंसंट्रेशन के साथ सीखने समझने की ज़रूरत है। इसमें भी 92-98% लोग गलती करते हैं। कैसे गलती करते हैं, आइए इसको सीखते हैं हम लोग। सबसे पहले देखिए हमने आपको एक्टिव पैसिव के लिए क्या बताया था। सबसे पहले आपको पकड़ना है मेन वर्ब, तो ये हो गया हमारा मेन वर्ब। मेन वर्ब के पहले देखिए ये हेल्पिंग वर्ब लगा हुआ है और ये देखिए हैज़ हैव के साथ बिन और वर्ब का थर्ड फॉर्म, मतलब ये सेंटेंस चला गया पैसिव में। अब इसका हमें एक्टिव बनाना, तो एक्टिव में चूंकि ये किसका पैसिव है, तो प्रेजेंट परफेक्ट का ये पैसिव है, तो इसका जब हम लोग एक्टिव बनाएंगे तो एक्टिव में आंसर क्या बनेगा, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, ये बिन हम लोग क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। बात समझ में आ गई। अब आ जाइए ऑप्शन को ढूंढना हम लोग शुरू करें। ये देखिए हैज़ नॉट ओपेंड हो सकता है, हैज़ ओपेंड ये अगर होगा तो इधर देखिए नो लगा हुआ है, ये भी हो सकता है। नेगेटिव वर्ड को शुरू में ही डाल दिया। हैज़ नॉट ओपेंड ये भी हो सकता है। ये देखिए हैज़ बीन आ गया तो ये कैंसिल हो गया। अब इन तीनों में से कोई एक हमारा आंसर होगा। यहाँ देखिए नॉट लगा हुआ है और यहाँ नो वन लिखा हुआ है, मतलब इसमें डबल नेगेटिव का एरर क्रिएट हो रहा है, डबल नेगेटिव का एरर क्रिएट हो रहा है, इसलिए ये सेंटेंस ही ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हो गया, ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक आंसर होगा। अब हम में से मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, तो एनी वन वाले को ऐसे उठाएंगे और इसको आंसर कर देंगे। इस बात को ठीक से समझिएगा, हम फिर से यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे यही गलती करते हैं। तो यहाँ चूँकि क्वेश्चन में एनी वन लिखा था, यहाँ भी एनी वन का यूज़ कर लिए। अब देखिए हम जब आपको नरेशन और वॉइस पढ़ा रहे थे तब हमने आपको बताया था कि नरेशन और वॉइस में मीनिंग, मोड और टेंस चेंज नहीं करना चाहिए। मतलब सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसका जो भी टेंस या मीनिंग और मोड होता है उसमें कहीं कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। ठीक है, इस सेंटेंस का जरा हिंदी हम लोग पढ़ के समझने का प्रयास करें। The packet has not been opened by anyone, जो पैकेट था उसको किसी के भी द्वारा खोला नहीं गया था। ठीक है, ए को पढ़ते और बी को पढ़ते। Anyone has not opened the packet, किसी ने भी पैकेट को खोला नहीं था। ठीक है, none has opened the packet, कोई भी पैकेट को खोला नहीं था। ठीक है, किसी ने भी पैकेट को नहीं खोला था और कोई भी पैकेट को नहीं खोला था, दोनों ऑलमोस्ट सेम है। बट प्रेफर किसको करते हैं, अपने एसएससी पैटर्न के अकॉर्डिंग, एसएससी बोर्ड के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे हम लोग इसको प्रेफर करते हैं। इस बात को नोटिस कीजिए, इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आप यहाँ पे एनी वन वाले को आंसर मत करना भाई, आप इसको प्रेफर करना। बात समझ में आ रही है? तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा option number B. Correct answer क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये भी कंफ्यूजन से भरा हुआ सेक्शन था।
तो कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन था। अब अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ भी देखिए आपको थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होता है, थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। कैसे कंफ्यूजन होता है? सबसे पहले देखिए ये क्या है, तो ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब आर वी, ठीक है। यहाँ पे देखिए कंजक्शन के रूप में यूज़ कर लिया गया वेदर। और अब इधर जो सेंटेंस आ रहा है इसका टेंस क्या है, तो ये देखिए हैड, हैड के साथ सीन, मतलब हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म पास्ट परफेक्ट। याद कीजिए हमने आपको बताया था नरेशन में रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट में हो तो reported speech double inverted comma के अंदर जो सेंटेंस होता है उसका टेंस हम लोग चेंज करते हैं। तो प्रेजेंट परफेक्ट को हम लोग चेंज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। पास्ट एंड डिफरेंट को भी हम लोग चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट में। फिर से यदि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच के टेंस को हम लोग चेंज करते हैं, और रिपोर्टेड स्पीच का टेंस यदि प्रेजेंट परफेक्ट में हो तो हम लोग उसको चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट में। क्लियर? और दूसरा कंडीशन कि reported speech double inverted comma के अंदर जो सेंटेंस लिखा होता है उसका टेंस यदि पास्ट इंडेफिनिट हो तो उसको भी हम लोग चेंज करते हैं किसमें, पास्ट परफेक्ट में। ठीक है, ये तो एक्टिव से, सॉरी, ये तो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के लिए था, लेकिन यदि इनडायरेक्ट में इस तरीके से पास्ट परफेक्ट लिखा हो तो इसका डायरेक्ट हम लोग क्या लिखें। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, हम चाहें तो पास्ट इंडेफिनिट का यूज़ भी कर सकते हैं और हम चाहें तो प्रेजेंट परफेक्ट का यूज़ भी कर सकते हैं। कन्फ्यूजन है ना, बात समझ में आ रही है? तो इसका आंसर हम लोग कैसे करते हैं, इसमें हम लोग प्रेफर करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट को। किसको? इसमें हम लोग प्रेफर करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट को। बात समझ में आई? तो चलिए प्रेजेंट परफेक्ट को ढूंढना हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में डीड लगा हुआ है, अर्थात ये पास्ट एंड डिफरेंट हो गया, कैंसिल। यहाँ देखिए इज लगा हुआ है, ये कैंसिल। यहाँ देखिए हैज़ एनी वन, ये हो सकता है। यहाँ देखिए हैव यू सी, तो हैज़ हैव के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म थोड़ी आता है। सी क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और हैज़ हैव हैड के साथ क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, याद कीजिए इस बात को हम आपको टेंस जब से पढ़ा रहे हैं तभी से बताते आ रहे हैं। Have, had, had, having, has, यानी कि हैव का ये जो पांचों फॉर्म होता है, पांचों में से कोई भी फॉर्म हो कहीं भी आपको दिखाई पड़े उसके साथ हम लोग सिंपली क्या यूज़ करते हैं, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। क्लियर? तो ये भी गलत हो गया, बचा क्या, ये तो सीधे ये आंसर हो गया। नेक्स्ट आगे चलते हैं, इस कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन से आगे निकलते हैं हम लोग। अगले क्वेश्चन को देखें। इस क्वेश्चन को बिना इंस्ट्रक्शन को पढ़े हुए हम लोग इसको देख के समझ सकते हैं कि ये फिलर का क्वेश्चन है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले हम लोगों को जो गिवन वर्ड होते हैं इसका मीनिंग आना चाहिए। आइए सबसे पहले मीनिंग की चर्चा करते हैं हम लोग। स्ट्रेच का मतलब क्या होता है? स्ट्रेच मतलब खींचना, फैलाना, विस्तार करना। ठीक है, ये स्लॉच क्या होता है भाई? स्लॉच क्या होता है? स्लॉच होता है इनकम्पिटेंट, अयोग्य, आलसी, सुस्ती से भरा हुआ, लेस एनर्जेटिक। ठीक है, सुस्त।
ये स्प्रॉल क्या होता है? स्प्रॉल का मतलब होता है बेतरतीब तरीके से, मतलब अजीबोगरीब तरीके से फैला हुआ। विशेष रूप से ये सब आपको देखने को मिलता है प्लांट में, पौधों वगैरह में, ठीक है। तो हमारे आपके घर में, गार्डन में या कहीं किसी और जगह पे जो पौधा होता है उसकी टाइम टू टाइम प्रूनिंग करनी पड़ती है, छटनी करनी पड़ती है, उसकी छटाई करनी पड़ती है, ठीक है। इसीलिए आप देखिएगा कि जो गार्डनर होता है बड़ा सा एक सीजर रखता है, कैंची रखता है और उसको एक परफेक्ट शेप में छांट के पौधे को बनाए रखता है, तो पौधा दिखने में अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है। तो यदि उसकी प्रूनिंग नहीं की जाएगी तो वो कैसा दिखेगा? बेतरतीब तरीके से चारों तरफ फैल जाएगा और अजीबोगरीब दिखने में लगेगा। अब ये स्ट्रोक क्या होता है भाई? स्ट्रोक मतलब झटका, आघात, चोट, क्लियर। स्ट्राइक से बना स्ट्रोक, ये उसका पास्ट है। तो अब इस क्वेश्चन को जरा पढ़िए हम लोग, यहाँ पे क्या हो सकता है। Some plant of the garden. अब गार्डन से रिलेटेड देखिए स्ट्रेच है नहीं, गार्डन से रिलेटेड ये देखिए लेजीनेस है नहीं, गार्डन से रिलेटेड ये स्ट्रोक है नहीं, गार्डन से रिलेटेड एक ही वर्ड है, सीधा इसको क्लिक कीजिए और आगे बढ़ते रहिए, आपका करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला भी क्वेश्चन इसी टाइप का है, फेलर का ही है। सबसे पहले इसके ऑप्शन को हम लोग सीखते हैं। ये देखिए बीफॉल क्या होता है? बीफॉल होता है किसी के ऊपर मुसीबत का, किसी बुरी घटना का घटना, ठीक है। जैसे किसी के घर में कोई ट्रेजेडी लगातार होती रहती है, ठीक है, तो लगातार हो या किसी एक व्यक्ति के साथ अचानक से सिर्फ एक ही बार हो तो भी उसके साथ क्या हुआ भाई, तो बीफॉल हो गया, ठीक है, किसी बुरी घटना का किसी के साथ घटित होना, ठीक है। स्ट्राइक चोट, आघात, जोर। अकर, अकर का मतलब घटित होना, अकर का मतलब क्या होता है? सामान्य तौर पे घटित होना, घटना, ठीक है, या होना। ट्रांसपायर क्या होता है भाई? ट्रांसपायर होता है किसी भी सीक्रेट चीज़ का, ऐसा कोई भी चीज़, ऐसी कोई भी बात जो सीक्रेट हो, जिसको सब लोग नहीं जानते हैं, उसको जानना, मतलब रिवील करना, किसी रहस्य को उजागर करना, किसी छुपे हुए बात को, सीक्रेट को बता देना, कह देना, उसका एक्सपोज हो जाना, ये होता है ट्रांसपायर। क्लियर। अब आ जाइए जरा क्वेश्चन को हम लोग पढ़े। Researchers have found that 16 facial expressions, मतलब जो रिसर्चर्स हैं उन लोगों ने ये ढूंढा पाया कि 16 16 प्रकार के जो फेशियल एक्सप्रेशन होते हैं, जो चेहरे के, अ, एक्सप्रेशन होते हैं, ठीक है, universally in similar context across 12 world religions regions, मतलब दुनिया के ऐसे 12 क्षेत्र हैं जहाँ पे लोगों में 16 फेशियल जो एक्सप्रेशन है वो कॉमन पाए जाते हैं, ठीक है। अब इससे रिलेटेड ऑप्शन हम लोग ढूंढें, कॉमन पाए जाते हैं, देखने को मिलते हैं, होते हैं, तो इसका बुरी घटना से कोई मतलब नहीं है, स्ट्राइक से कोई मतलब नहीं है, ट्रांसपायर रहस्य से इसका कोई मतलब नहीं है। अब एक ही ऑप्शन बचता है हम लोगों के पास, अकर, एक ही ऑप्शन बचता है अकर। नेक्स्ट आगे चलते हैं इससे अगले क्वेश्चन की तरफ। मॉलिफाई, मॉलिफाई का मीनिंग क्या होता है? मॉलिफाई का मीनिंग होता है शांत करना। मॉलिफाई का मीनिंग क्या होता है? शांत करना, ठीक है। अब इससे रिलेटेड ऑप्शन ढूंढे हम लोग, इसमें करना क्या है, तो इसमें करना है हम लोगों को सिनोनिम्स। ये कॉन्ट्राडिक्ट क्या होता है? अपोजिट, अगेंस्ट, विरोधाभास, विरोध करना।
डिसेमिनेट क्या होता है भाई? काट के अलग कर देना। जैसे मान लीजिए किसी को किसी कारण से, कोई मेडिकल रीज़न हो या और भी कोई रीज़न हो, किसी का हाथ पैर काट लिया जाता है, ठीक है, ठीक है। जैसे शोले मूवी में ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर, ठाकुर ने क्या किया, उसका हाथ काट लिया। किसने? ठाकुर ने नहीं, गब्बर ने। किसका? ठाकुर का। बात समझ में आई? तो दोनों हाथ क्या कर लिया गया, डिसेमिनेट कर लिया गया। ये अस्वेज क्या होता है भाई? अस्वेज होता है to pacify, to calm down, शांत करना, कम करना। नेक्स्ट परसुएड क्या होता है? किसी को राज़ी करना, मनाना। जैसे आप यदि कोई मिस्टेक कर देते हैं या आपको कोई ज़्यादा ज़रूरत होती है तो पापा आपके चूँकि ज़्यादा लेनिएंट नहीं होते, जनरली ऐसा देखा जाता है, ठीक है। तो यदि फादर लेनिएंट नहीं है तो बच्चे कहाँ जाते हैं? मम्मी के पास। मम्मी को क्या करेंगे? राज़ी करेंगे, मनाएंगे, मम्मी मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, ऐसा करना वैसा करना है। और माँ तो माँ होती है, ठीक है। आप सात खून करके जाएंगे तो भी माँ क्या करेगी, आपके सातों खून को माफ़ कर देगी, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन का हम लोगों को क्या करना था, सिनोनिम्स करना था। तो सिनोनिम्स क्या बनेगा? अस्वेज। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, द हर्ड आर ग्रेजिंग. सबसे पहले देखिए इसमें कंफ्यूजन क्यों है, ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है, आप इसको नाउन का क्वेश्चन भी मान सकते हैं। ये हर्ड क्या है, कलेक्टिव नाउन है। तो हर्ड होता है सिंगुलर और इसका प्लूरल होता है हर्ड्स। हर्ड सिंगुलर होता है, इसका प्लूरल होता है हर्ड्स। तो यहाँ जो वर्ब यूज किया गया इस कलेक्टिव नाउन के अकॉर्डिंग, और ये जो कलेक्टिव नाउन है ये सिंगुलर कलेक्टिव नाउन है। कलेक्टिव नाउन यदि सिंगुलर हो तो वर्ब लेगा सिंगुलर। तो यहाँ आर की जगह क्या यूज़ करना चाहिए, यहाँ पे हम लोग को यूज़ करना चाहिए इसका। तो सेंटेंस हमारा ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब इसका आंसर देख लीजिए, यहाँ पे करेक्ट आंसर दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी, ये option number D last option, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में देखिए हम लोगों को क्या करना है। देखिए इसके बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है, ये क्या है, तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है। डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद यदि ऑफ आया, डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद क्या है, ऑफ आए, तो उस ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन कैसा होना चाहिए, प्लूरल। तो ये पार्ट करेक्ट हो गया। उसके बाद आने वाला वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर। यहाँ देखिए मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब आ गया, अब वर्ब का टेंशन ही खत्म, तो यहाँ पे कोई एरर नहीं निकलेगा, ठीक है। एक्ट के साथ यहाँ पे देखिए ऑफ लगा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट है। हार्म के साथ टू लगता है, ये भी सही है, ठीक है। अब ये सेलविल के साथ कॉज लगा हुआ है, इसमें भी कोई एरर नहीं है। मतलब कुल मिला के सेंटेंस में कहीं कोई एरर हम लोगों को दिखाई नहीं पड़ता है। तो सिंपल सी बात है कि इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा नो एरर। क्या बनेगा, नो एरर। और यहाँ पर भी देखिए हम में से मैक्सिमम बच्चों का एक हैबिट होता है। क्या हैबिट होता है, कहीं भी आपको ग्रामर में एरर ढूंढने वाला कोई भी क्वेश्चन मिल जाए तो ज़बरदस्ती कहीं ना कहीं हम लोग कुछ ना कुछ एरर निकालने का प्रयास करते ही हैं, चाहे वो सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट दिया हो या इनकरेक्ट दिया हो, कहीं ना कहीं जबरन हम लोग उसको टोपी पहनाने का प्रयास करते हैं। तो आप इससे अवेयर हो जाइए, ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर फिलहाल क्या बनेगा, आंसर बनेगा नो एरर, ठीक है।
ये भी था आपका अगला कंफ्यूजन से भरा हुआ सेक्शन। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ऑब्स्टेकल। ऑब्स्टेकल का क्या करना है? सिनोनिम्स करना है। और ऑब्स्टेकल क्या होता है? हिंड्रेंस, अवरोध, बाधा, रुकावट, ठीक है। चलिए अब इसको हम लोग जरा देखें। ये देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन गिवन है डिनाउमेंट। डिनाउमेंट क्या होता है भाई? डिनाउमेंट क्या होता है? प्रोग्रेस, इसको आप लोग पहले से जानते हैं, प्रोग्रेस विकास, ठीक है। हिंड्रेंस क्या होता है? बाधा। हिंड्रेंस क्या होता है? बाधा। ये सिजेशन क्या होता है? तो सिजेशन होता है रुकावट। सिजेशन क्या होता है? रुकावट। सिजेशन क्या होता है? रुकावट होता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? सिजेशन क्या होता है? रुकावट होता है। अब हम लोग चलते हैं अपने पहले वर्ड की तरफ। तो हमारा पहला वर्ड क्या था? डिनाउमेंट। डिनाउमेंट क्या होता है भाई? डिनाउमेंट होता है रिजल्ट, कंक्लूजन, उपसंहार, एपिलॉग, ठीक है। डिनाउमेंट क्या होता है? रिजल्ट, उपसंहार, ठीक है। बात समझ में आई। चलिए तो अब इस क्वेश्चन का सिनोनिम्स के रूप में यदि हम आंसर करना चाहें तो हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा हिंड्रेंस। क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा हिंड्रेंस, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? आइए देखते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है हमारा 21 से 25 तक क्लोज टेस्ट का। क्लोज टेस्ट के बारे में हमने आपको पहले से बता रखा है कि इसमें कम से कम एक क्वेश्चन ऐसा ज़रूर होता है जिसको बिना पढ़े लिखे भी हम लोग बना सकते हैं। मतलब उसमें आपको कुछ भी वर्ड का मीनिंग जानने की ज़रूरत नहीं, छोटे मोटे कॉन्सेप्ट आपको आए, छोटे मोटी चीज़ें आपको पता हो तो आप आसानी से उस क्वेश्चन को टैकल कर सकते हैं, ठीक है। तो अब तक हम लोगों ने जितने भी क्लोज टेस्ट बनाए हैं सभी के सभी क्लोज टेस्ट में ऐसे कुछ न कुछ क्वेश्चन आपको गिवन होते हैं और ऑलमोस्ट सभी के सभी क्लोज टेस्ट में आपको कम से कम एक क्वेश्चन ऐसा ज़रूर से मिलता ही मिलता है, ठीक है। इसमें भी मिलेगा। आइए इसके स्टोरी को हम लोग थोड़ा पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले हम लोग देखें क्या इसमें कोई हार्ड वर्ड है, तो इसमें फ़िलहाल कोई हार्ड वर्ड हम लोगों को दिखाई नहीं पड़ता है। ये देखिए रिवोल्यूशनाइज, रिवोल्यूशन समझते हैं क्रांति, ठीक है, ये वही है। वायरिंग समझते ही हैं, ठीक है। जैसे आ, हमारे आपके घर में आ, जो इलेक्ट्रिक वायर का क्या होता है, वायरिंग हम लोग करवाते हैं। जब कोई नया घर बनाते हैं तो वायरिंग करवाते हैं, जिसमें तार हम लोग अलग अलग जगहों पे सर्किट के रूप में बिछाते हैं, ठीक है। यह तार का एक सर्किट बनता है। अब आइए फटाफट इसको हम लोग पढ़ते चलें, समझते चलें। Scientist have developed an electronic circuit. वैज्ञानिकों ने क्या किया है भाई, तो एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट उन लोगों ने डेवलप किया है। That dash the wiring of human brain. मतलब यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बना है, ये जिसको बनाया है वैज्ञानिकों ने, इसके जो रचना है या इसका जो काम है या इसका जो सिमिलरिटी होगा, कॉपी होगा, इमिटेशन होगा, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। ये किस तरीके से काम करता है भाई, the wiring of human brain in some ways, मतलब वो कहीं ना कहीं ये जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बना है ये कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप से ह्यूमन ब्रेन के सर्किट के तरीके से, वायरिंग के तरीके से काम करता है। मतलब ये वैसे ही काम करता है यह करता होगा उसी तरीके से जिस तरीके से ह्यूमन का ब्रेन काम करता है, ठीक है। मतलब ह्यूमन ब्रेन में क्या होता है भाई, तो थिंकिंग एबिलिटी होती है, तो इसी प्रकार से थिंकिंग एबिलिटी इसमें भी होगी, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़े हम लोग। एन अचीवमेंट, ये क्या है, तो एक प्रकार का उपलब्धि है। That dash revolutionise computer science, और ये क्या करेगा भाई, तो कंप्यूटर साइंस में एक क्रांति लाएगा, ठीक है। ये क्या कर सकता है, ला सकता है, कर सकता है, ऐसा कुछ होगा, या कंप्यूटर क्रांति लाएगा, ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है। तो ये कंप्यूटर साइंस में क्या करेगा, एक प्रकार से क्रांति लाएगा या ला सकता है, ऐसा कुछ आना चाहिए। And dash understanding of how nature's most powerful dash work, मतलब यहाँ पे क्या होगा कि अंडरस्टैंडिंग जो है उस सर्किट की ये ह्यूमन ब्रेन के तरीके से इम्प्रूव करेगी। तो पहले उसको डेवलप किए और फिर अब क्या करेंगे, उसके जो अंडरस्टैंडिंग है उसको इम्प्रूव करेंगे, इंक्रीज करेंगे, बढ़ाएंगे, ठीक है। Understanding of how nature's most powerful work, मतलब ये जो ह्यूमन ब्रेन है, ठीक है, ये किस तरीके से काम करता है, ठीक है, इसकी यहाँ पे चर्चा होनी चाहिए। Next, the dash built on a silicon chip. अब ये जो पूरा का पूरा ये जो तंत्र है, पूरा का पूरा ये जो सिस्टम है, नेटवर्क है, ये किस पे काम करता है भाई, तो सिलिकॉन चिप पे। The size of a finger nail, और सिलिकॉन चिप का साइज कैसा होता है, तो फिंगर के नेल के समान होता है, ठीक है। Is far from the thinking machines of science fiction, ठीक है। तो अब इसके आगे की चीज़ों को आप पढ़िए ना पढ़िए, यहाँ तक से आपको मतलब होता है, ठीक है। तो अब इनको हम लोग चलिए यहाँ पे फिल करना शुरू करें। सबसे पहले ऑप्शन को देखें, इमिटेट मतलब नकल करना, कॉपी करना, ठीक है। इमिटेट मतलब जैसा, जैसे आप चिंपैंजी का नाम सुने होंगे, चिंपैंजी के सामने आप जाइए, आप जैसा काम करेंगे ठीक आपको कॉपी करके तुरंत वो दिखाएगा, ठीक है। तो जैसे आप काम करते हैं वैसे ही काम करना। मिमिक्स क्या होता है, मिमिक्री आप जानते हैं, मिमिक्री मतलब क्या, किसी दूसरे के बोली बोलना, जैसे मोदी का आवाज़ निकालना, लालू का आवाज़ निकालना, मुलायम का आवाज़ निकालना, ठीक है, मुलायम या ममता दीदी जैसे बोलती हैं बंगाल में, उनके तरीके से बोलना, ये क्या है, मिमिक्स, मिमिक्री, ठीक है। एक्सपेंड विस्तार करना, फैलाना। लिमिट सीमित करना, नियंत्रित करना। अब आ जाइए यहाँ पे, लिमिट से कोई मतलब नहीं है, उसको लिमिट नहीं करना, उसको एक्सपेंड नहीं करना, उसके साइज़ को एक्सपेंड नहीं करना है, यहाँ पे मिमिक्री नहीं करनी है। अब यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे इमिटेट ही एक ऑप्शन हमारा बचता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है ये किस तरीके से काम करेगा, तो ह्यूमन ब्रेन के तरीके से वो काम करेगा, उसको वो इमिटेट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में देखें हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में क्या हो सकता है, तो ये रिवोल्यूशनाइज कर सकता है, क्रांति ला सकता है या लाएगा, ऐसी बात हम लोगों को चाहिए। अब जरा आप ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे बना सकते हैं।
ये देखिए ये किस में चल रहा है, हैव डेवलप्ड, मतलब वैज्ञानिकों ने क्या किया, डेवलप किया है, ठीक है, माने डेवलपमेंट का काम ये हो गया है, ठीक है। अब चलिए इसके आगे, तो यहाँ पे सेल विल की कोई ज़रूरत नहीं है, फर्स्ट पर्सन है नहीं कि सेल विल लगाएंगे। ऑट का यूज़ हम लोग कब करते हैं, तो इसका यूज़ कर लेते हैं मोरालिटी को दिखाने के लिए, तो यहाँ पे मोरालिटी की बात है नहीं, मशीन की बात है। हैव ये पॉसेशन को दिखाता है, पॉसेशन का यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। कुड क्षमता, तो ये क्षमता दिखाने की बात कर रहा है, इसलिए आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, कैन कुड होगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए हमारा आंसर क्या बनेगा, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर क्या बनेगा भाई, तो अंडरस्टैंडिंग को क्या करेगा, ये बढ़ाएगा, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाएगा, बढ़ाएगा के लिए हम लोग क्या यूज़ करें, एक्सीड। एक्सीड का मतलब क्या होता है, ज़रूरत से ज़्यादा, ठीक है, किसी लिमिट से ज़्यादा। तो यहाँ पे एक्सेस का कोई यूज़ नहीं है, इसलिए एक्सीड हमारा नहीं होगा। इम्पेयर का मतलब होता है ख़राब करना, इम्पेयर का मीनिंग क्या होता है, ख़राब, ठीक है, बिगाड़ना, ख़राब करना। डेवलप का मतलब विकसित करना, तो यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं करना है, अंडरस्टैंडिंग को क्या करना है, इम्प्रूव करना है, बढ़ाना है, इंक्रीज करना है। तो आंसर क्या बनेगा हमारा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, तो क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। आइए यहाँ पे देखें हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोगों को क्या करना है भाई, understanding of how nature's most powerful dash work. देखिए मोस्ट पावरफुल, देखिए नेचर्स मोस्ट पावरफुल प्रोसेसर होगा क्या, नहीं, प्रोसेसर नॉन लिविंग के लिए, कंप्यूटर साइंस के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। सर्किट में भी हो भी सकता, नहीं भी हो सकता। इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम कोई मतलब नहीं है। ब्रेन, तो हम में से ज़्यादातर लोग यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, ब्रेन का यूज़ करेंगे। और ध्यान दीजिए, हमने आपको पहले से बता रखा है कि यदि किसी दो क्वेश्चन में, क्लोज टेस्ट के किसी भी क्वेश्चन में उसके दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन हो कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो हमने आपको पहले से बता रखा है इसका क्लू हम लोगों के क्लोज टेस्ट में ही कहीं ना कहीं गिवन होता है। तो देखिए सर्किट का यूज़ भी यहाँ कर लिया गया है और ब्रेन का यूज़ भी यहाँ पे कर लिया गया है। तो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता और ह्यूमन ब्रेन होता, ठीक है, तो हम लोग यूज़ करते। तो अब ज़रा देखिए यहाँ पे चर्चा किसकी की जा रही थी, इसकी चर्चा हो रही थी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को ह्यूमन ब्रेन के तरीके से बिहेव करना। और ज़रा देखिए ह्यूमन ब्रेन के लिए यहाँ पे वायरिंग वर्ड का यूज़ किया गया है, ठीक है, वायरिंग वर्ड का यूज़ किया गया है, अर्थात उसको नॉन लिविंग से कंपेयर कर रहा है, ठीक है, नॉन लिविंग के पैटर्न पे उसको आगे की ओर बढ़ा रहा है। अब इसको यदि हम लोग मेंशन करें, यदि हम लोग इसको मेंशन नहीं करें, इसको हम लोग क्लू के रूप में नहीं लें, तो हमारा आंसर होता ऑप्शन नंबर डी यानी ब्रेन। लेकिन चूंकि ह्यूमन ब्रेन के वायरिंग, अब वायरिंग किसका होता है, बिजली के तार का होता है। बात समझ में आ रही है? तो चूंकि ये लिविंग ब्रेन को, ह्यूमन ब्रेन को ट्रीट कर रहा है नॉन लिविंग के तरीके से, ठीक है, इसलिए हमारा ह्यूमन ब्रेन आंसर नहीं होगा। अब हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये फिर से कंफ्यूजन से भरा हुआ आपका क्वेश्चन था, ठीक है। चलते हैं यहाँ से आगे, अब आगे बढ़ते हैं और अब चलते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अब जरा देखिए ये जो पूरा ताम झाम है, ये जो पूरा सिनारियो क्रिएट किया गया जिसमें कंप्यूटर साइंस है, वायरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, ठीक है। अब इन सबों को मिला के क्या बनाते हैं, एक सिस्टम हम लोग बनाते हैं। यहाँ पे यदि आप थोड़ा बहुत भी इनके बारे में जानते हैं, कंप्यूटर साइंस के बारे में जानते हैं, तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हैं, इसको बिना पढ़े लिखे भी हम लोग कह सकते हैं कि the system built on silicon. ये जो पूरा का पूरा नेटवर्क सिस्टम बना हुआ है ये किस पे चल रहा है, ये पूरा का पूरा सिस्टम किस पे चल रहा है, सिलिकॉन चिप पे चल रहा है, ठीक है। अब देखिए कंप्यूटर, कंप्यूटर ही केवल नहीं चल रहा है, ये कैंसिल, ये सिस्टम हमारा आंसर हो सकता है। ये देखिए मॉनिटर, केवल मॉनिटर की बात इसमें है नहीं, केवल सर्किट की बात इसमें है नहीं। ये इन सभी चीज़ों को मिला के as a whole, as a whole इसको क्या बोलेंगे हम लोग, तो इसको एज अ होल हम लोग बोलेंगे सिस्टम, ठीक है। बात समझ में आई। तो आज के अपने इस वीडियो सेशन में हम लोगों ने देखा कि ऐसे कई क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में पूछे जाते हैं जो आपको कंफ्यूज करते हैं और आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हुए नज़र आते हैं, ठीक है। और कंफ्यूजन के कारण वो अपना करेक्ट आंसर नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि आपका एसएससी बोर्ड जो है इस तरीके से क्वेश्चन को सेट ही करता है कि आप में से मैक्सिमम बच्चे वहाँ पे गलती कर बैठे। तो अब आप इन चीज़ों के प्रति अवेयर हो जाएं, अब आप इन चीज़ों के प्रति अवेयर हो जाइए और इस तरीके का जब भी कभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़े तो आप इस टेक्निक का यूज़ करके हम आशा करते हैं कि वहाँ पे करेक्ट आंसर करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और आप इस तरीके की गलती को रिपीट एग्जाम में नहीं करेंगे ताकि आप रिजेक्ट न हो, आप अपना सिलेक्शन करवा सकें एग्ज़ाम में, ठीक है। लेकिन हम जानते हैं कि हम चाहे जितना भी इस वीडियो के माध्यम से आप सबों को मैसेज देने का, समझाने का प्रयास करें, आप में से बहुत सारे लोग इसको सुन के भी अनसुना करेंगे, इसको सीरियसली नहीं लेंगे, हम ये जानते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। स्टूडेंट का ये नेचर होता है, ठीक है। और जब आप एग्ज़ाम में गलती कर बैठते हैं, इसके बाद जब एसएससी बोर्ड आपका रिजल्ट देता है, ठीक है, मॉडल सेट का जो आंसर आपको देता है, ठीक है, तो उस आंसर से जब आप टैली करते हैं, ठीक है, तो अब आपको अफसोस होता है, पश्चाताप होता है।
ठीक है, फिर आपके जुबान से वही गाना याद आता है। कौन सा गाना निकलता है भाई? दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है। ठीक है, बात समझ में आई। तो चलते चलते लास्ट में फिर से एक बार हम आपको जोरदार तरीके से आपको एम्फेसाइज करते हुए बताना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, रिक्वेस्ट और सजेस्ट करना चाहते हैं कि आप लोग अवेयर हो जाइए और इस प्रकार का यदि क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़े तो ऐसे सेक्शंस में आप गलती करने से बचिएगा। ठीक है, बचने के बहुत सारे कॉन्सेप्ट की चर्चा आज हम लोगों ने इस वीडियो के माध्यम से करी है। ठीक है, तो आशा करते हैं कि आप सब लोग इससे लाभान्वित होंगे और अच्छे से एग्ज़ाम देंगे और आप अपना सिलेक्शन वहाँ पे करवा के आएंगे। ठीक है, चलिए तो अब आज के अपने इस वीडियो को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आप सबों के लिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑल द बेस्ट।